नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले काफ़ी ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट इशू है यूसीसी यानी यूनियन सिविल यूनियन नहीं, यूनिफॉर्म सिविल कोड। ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रह रहा है। हमारे देश के अंदर पहला राज्य उत्तराखंड बन गया है जिसने अपने यहाँ पर यूसीसी लगाने का फैसला किया है। खैर, उसी की दिशा में असम जो है वो आगे बढ़ रहा है। ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि अभी हाल ही में असम ने मुस्लिम विवाह अधिनियम को रद्द करने का निर्णय लिया है। अब ये जो मुस्लिम विवाह अधिनियम है इसको रद्द करने का जो निर्णय लिया गया है वो इसके पीछे रीजन क्या दिया जा रहा है उसको हम डिस्कस करेंगे। और इसको लेकर भाई अब मुस्लिम जो है वो शादी कैसे करेंगे, अब वो कौन से एक्ट के अंदर आते हैं उसको भी हम देखने वाले हैं। अब असाउदा, असदुद्दीन ओवैसी, इनको तो कौन नहीं जानता, आपने इनके भाषण भी कई बार सुने ही होंगे। अब इन्होंने कहा है कि जो असम है जिन्होंने मुस्लिम विवाह मैरिज एक्ट को रिपील यानी कि रद्द करने का फैसला लिया, वो कहीं ना कहीं धर्म के साथ खेल रहे हैं। ये इनका बयान आया हमारे सामने निकलकर। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा ताकि आप इस वीडियो की पीडीएफ जो है वहां से डाउनलोड कर सकें। भाई आपको खुद पढ़ना भी है, कुछ लिखना भी है, आगे आंसर राइटिंग में भी आपको हेल्प हो, वो चीज़ें आपको लिखी लिखाई मिल जाए तो इसके लिए आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे repeal of Muslim marriage act in Assam aimed at distancing Muslim from their religion, मतलब उनके धर्म से उनको दूर हटाना होता है अगर आपने Muslim Marriage Act को रिपील किया। ये ओवैसी ने अपना बयान दिया। ओके, असम में जो असम मुस्लिम विवाह और जो डाइवोर्स Registration Act है 1935, इसको रद्द करने का फैसला लिया था। अब ये जो यूनियन कैबिनेट की जो मीटिंग हुई, उन्होंने यहाँ पर Assam Repealing Ordinance 2024 इसको मंजूरी दे दी। देखिए ये ऑर्डिनेंस है, ये एक्ट बनेगा बाद में, ऑर्डिनेंस का मतलब तुरंत प्रवाह के अंदर ये चीज आ जाएगी, इसको अनुमति दे दी है। अब ये क्या करेगा, ये जो ऑर्डिनेंस है ये रिपील यानी रद्द कर देगा 89 ईयर ओल्ड एक्ट, यानी मुस्लिम का जो मैरिज एक्ट है वो 89 लगभग लगभग 90 साल पुराना एक अधिनियम है, उसको ये रद्द करने कर देगा। खैर, इसके पीछे जो सीएम है हेमंत शर्मा जी, वो उनका क्या कहना था, उनका क्या बयान है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। और इसके पीछे क्रिटिसिज्म, देखिए फेवर में भी कुछ लोग बोल रहे हैं और इसको क्रिटिसाइज भी कुछ लोग कर रहे हैं, तो दोनों का पक्ष विपक्ष दोनों हम उनकी जो इच्छाएं मतलब कि जो विचार हैं वो हम जानने वाले हैं। खैर, अब ये जो अधिनियम है, पहले तो हम इस अधिनियम को जान लेते हैं। 1935 में जो ये अधिनियम आया था, इस अधिनियम के तहत क्या है कि मुस्लिम विवाह और तलाक रजिस्टर करने की एक प्रक्रिया दी गई है कि भाई उनके जो रजिस्टर कैसे किए जाएंगे। 2010 में एक संशोधन हुआ, एक अमेंडमेंट किया गया इस अधिनियम के अंदर, जिसमें एक जो वर्ड था वॉलेंट्री यानी स्वैच्छिक, उसको हटाकर अनिवार्य यानी कि मैंडेटरी कंपलसरी इस रूप में बदल दिया गया। अब इसका मतलब ये हुआ भाई पहले जो थे Muslim वो शादी कर लेते थे तो वो रजिस्टर कराएं या ना कराएं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था, वो उनकी इच्छा पे था, स्वैच्छिक था। लेकिन 2010 के बाद ये मैंडेटरी यानी कंपलसरी कर दिया कि आपको अगर आपने शादी की है तो आपको रजिस्टर करवानी पड़ेगी, अगर आपने डाइवोर्स लिया है तो भी आपको रजिस्टर करवाना पड़ेगी वो चीज़ें। अधिनियम राज्य को यानी ये जो स्टेट है यानी असम है, ये जो विवाह और डाइवोर्स को पंजीकृत करने के लिए किसी भी व्यक्ति, वो Muslim होना चाहिए, उसको लाइसेंस देने का अधिकार देता है। यानी कि 1935 का जो ये एक्ट है, Muslim Marriage Act वाला जो बात हम कर रहे हैं, ये क्या करता है, किसी भी व्यक्ति जो Muslim है उसको लाइसेंस देने का अधिकार कर देता है, जो एक Muslim रजिस्ट्रार को लोक सेवक माना जाता है। ये जो अधिनियम है कहीं ना कहीं Muslim पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग ही है, यानी ऐसा कहेंगे कि Muslim पर्सनल लॉ जैसे चल रहा है ऐसे ये अधिनियम भी वर्क कर रहा था असम के अंदर, कोई भी ज़्यादा फर्क नहीं था इसके अंदर। अब असम ने इसे रद्द क्यों किया? जो मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिस्वा शर्मा जी, उनका कहना था कि जो हमने जो फैसला लिया है वो असम में बाल विवाह पर, देखिए बाल विवाह पर रोक लगाने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम हमने उठाया है, ताकि ये जो 1935 का जो ये एक्ट है Muslim वाला, जिसके अंदर शादी और जो डाइवोर्स होता है इसको रजिस्टर करने की जो अनुमति देता है, इसको हम इसलिए रद्द कर रहे हैं ताकि हमारे जो राज्य यानी कि असम है वहाँ पर बाल विवाह पर हम रोक लगा सकें। अब ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इन्होंने इसको बाल विवाह से कैसे जोड़ा इसको भी हम जानने वाले हैं। काफ़ी एक इंटरेस्टिंग पेज यहाँ पर फंसता है हमारे सामने। देखिए हमारे देश में किसी भी मतलब कि अगर शादी करनी है, आमतौर पर एक जनरली मैं बात कर रहा हूँ, तो दूल्हा और दुल्हन के बीच में क्या होता है, 18 और 21 यानी कि उनकी एज जो है वहाँ पर पहुँच जानी चाहिए। ये उल्टा लिख दिया गया है, 18 एंड 21 ये उल्टा लिख दिया गया है, ठीक है, कानून योग्य एज मानी जाती है। अब क्या होता है कि Muslim के अंदर ये एज पहुंची नहीं जाती है और उससे पहले ही वो शादी कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम जानेंगे कि वो कितनी ही एज में उनकी शादी हो जाती है, इसको भी हम जानने वाले हैं। कैबिनेट बैठक में एक और बात बोली गई, ये जो आप एक्ट की बात कर रहे हो, ये जो कैबिनेट ने बोली कि ये जो एक्ट है वो बहुत आउटडेटेड एक्ट है, ये अंग्रेजों के टाइम से चलता आ रहा एक्ट है, तो ये बात उन्होंने बोली। इसमें यह भी कहा गया ये जो अधिनियम है इसमें पंजीकरण मशीनरी जो है यानी जो रजिस्ट्रेशन जो मशीनरी है वो इनफॉर्मल है, अनौपचारिक है और आज के जो मौजूदा जो मानदंड है उनका वो पालन नहीं करती है, इसलिए इस एक्ट को भी यहाँ पर रद्द किया जाता है। ये बात बोलते हुए उन्होंने यहाँ पर एक ऑर्डिनेंस पास किया है। वकील हैं नेकिबुर जमान, जो पॉलीगैमी स्टेट के अंदर जो पॉलीगैमी है उसके ऊपर प्रतिबंध बनाने के लिए कानून की वैधता की जांच करने की एक सरकार की कमेटी बनाई गई थी जिसके ये मेंबर थे। क्लियर। अब इन्होंने क्या कहा इसके बारे में सुनिए। इन्होंने कहा अधिनियम अनिवार्य रूप से राज्य में स्टार्टिंग में क्या करता था, निकाह यानी शादी और तलाक को नियंत्रित करता था, जिसके लिए प्राधिकारी एक सरकारी पंजीकृत काजी हुआ, मतलब आज की मतलब कि जब तक ये रद्द नहीं हुआ था तब तक क्या होता था, एक काजी होता था। अब क्या होता, उन्होंने इसे पुराना अधिनियम कहा, यानी जो नेकीबुर जमान है उन्होंने इस अधिनियम को 1935 वाले जो एक्ट है इसको कहा ये पुराना एक आउटडेटेड लॉ है, आउटडेटेड एक्ट है। इसमें क्या कहा कि कई काजी सत्ता का दुरुपयोग करते हैं और अक्सर नाबालिगों की शादी और बिना आधार के तलाक को सक्षम बनाते हैं, जो एक काफी गंभीर इशू यहाँ पर बन जाता है। सिंपल भाषा में बोले तो यहाँ पर जो काजी हैं, काजी क्या करते हैं, अपनी पावर का मिसयूज करते हुए बच्चे जो माइनर हैं उनकी शादी करवा देते हैं या फिर उनका तलाक बिना ही कोई ग्राउंड के वो करवा देते हैं। तो ये इन्होंने इनके ऊपर कहें कि एलिगेशन लगाए हैं या फिर कहें कि ऐसी चीज़ें हमारे सामने निकल के भी आती हैं, ये बोला गया है यहाँ पर। अब ये निर्णय जो है भाई, अब आपने देखा होगा यूसीसी आया है, यूसीसी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है, BJP के मैनिफेस्टो में है यूसीसी। अब यूसीसी जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी बोला गया है कि हो सके तो हमारे देश के अंदर यूसीसी को भी लाया जाए, ये बात संविधान के अंदर, अगर आपने संविधान पढ़ा है तो वहाँ पर ये बोली जाती है। नीति निदेशक तत्व के अंदर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको ये यूसीसी की धारणा भी आपको वहाँ मिलेगी, यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड, एक समान सबके लिए कानून हो जाएंगे, ये वाली बात है यहाँ पर, ठीक है। मतलब कि Muslim के लिए Muslim Personal Law नहीं रहेगा, हिंदुओं के लिए Hindu Marriage Act नहीं रहेगा, सिंपल एक ही चीज पे एक ही स्टेज पे आके सब खड़े हो जाएंगे। अब ये क्या किया, उत्तराखंड में जो है समान नागरिक संहिता जो है वो लागू करने वाला पहला देश का राज्य बन गया, देश का यानी पहला राज्य बन गया। अब उसके पीछे पीछे कौन चला गया, असम। असम में ऑब्वियसली कौन है, BJP. अब उन्होंने ये बात स्पष्ट कर दी है कि वो जल्द ही ऐसा करते करने का इरादा रखते हैं। साफ तौर पे तो नहीं बोला है यूसीसी लेकर आएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं ये बात उन्होंने स्पष्ट कर दिया है। अब ये बात ये उन्होंने स्पष्ट क्यों कर दिया है, देखिए मंत्री हैं, BJP के ही हैं, मल्ला बरुआ ने दावा किया कि अधिनियम को निरस्त करना इस दिशा में यानी यूसीसी की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम था। उन्होंने यह भी कहा कि अधिनियम के निरस्त होने के बाद मुसलमानों को विशेष विवाह अधिनियम यानी Special Marriage Act 1954 के तहत जो वो शादी जो है वो रजिस्टर करानी होगी। अब ये बात जो है कि भाई इन्होंने ये जो रद्द किया है, ये यूसीसी ला रहे हैं, इसके पीछे एक बयान आता है जो डिस्ट्रिक्ट जज हैं उन्होंने अपना नाम ना बताने की कंडीशन पे द इंडियन एक्सप्रेस को बात बोली, कहा कि देखिए अगर आपको स्टेट में यूसीसी लेके आना है तो कुछ रोड़े जो हैं उस यूसीसी के रास्ते में आएंगे, तो इन रोड़ों को हटाना बहुत ज़रूरी है। ये जो है आप कह रहे हैं कि ये रद्द कर दिया 1935 का जो एक्ट है इसको निरस्त किया गया है Muslim वाला, तो कहीं ना कहीं वो एक रोड़ा ही था यूसीसी के रास्ते में और उसको अब धीरे धीरे हटाया जा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं ये बात बताते हैं कि यूसीसी बहुत जल्द जो है वो असम के अंदर भी आने वाला है।
अब राज्य ने इसे बाल विवाह पर कार्रवाई के लिए क्यों जोड़ा, ये एक सवाल हमारे सामने आ जाता है। देखिए, पिछले साल सरकार ने, असम सरकार ने बाल विवाह के खिलाफ एक बहुत बड़ी कार्रवाई की, जिसमें 4000 लोगों की गिरफ्तारी की गई। इसमें अधिकांश, अधिकांश जो लोग हैं उनके ऊपर पॉक्सो एक्ट के, एक्ट के तहत जो है मुकदमा चलाया जा रहा है। अब सरकार ने 2026 तक अपने राज्य में एक तरीके से बाल विवाह को खत्म करने का, यानी 0% कुछ भी बाल विवाह ना हो, इसका संकल्प उन्होंने लिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि ये जो अधिनियम है वो कहीं ना कहीं बाल विवाह की अनुमति देता है, जो रजिस्ट्रार को विवाह आवेदन करने की प्रक्रिया से संबंधित है। उन्होंने कहा कि बशर्ते यदि कोई दूल्हा और दुल्हन दोनों ही नाबालिग, या दूल्हा नाबालिग है या दुल्हन नाबालिग है, ये दोनों ही नाबालिग हैं, तो उनकी ओर से एक एप्लीकेशन जो है वो एक कहेंगे कि जो उनके लॉफुल गार्डियंस हैं वो डालेंगे और आगे की कार्रवाई, आगे का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, उनकी शादी कर दी जाती है। मुस्लिम पर्सनल लॉ में क्या होता है, ये काफ़ी एक आपकी महत्वपूर्ण जानकारी है, एक प्रोबेटरी पीरियड माना जाता है, यानी कि प्रोबेटरी पीरियड का मतलब होता है अ, कि 15 साल की एज में, 15 साल की एज जो है, जो यौवन जो एक लड़की को में आ जाता है, इसका मतलब ये होता है कि अब 15 साल की एज में वो लड़की शादी करने के लायक हो जाती है। ये मुस्लिम पर्सनल लॉ कहता है। तो आप सोचिए, अगर मुस्लिम पर्सनल लॉ ये कहता है तो ऑब्वियसली मुस्लिम्स में एज 15 साल की एज में तो शादी आराम से हो जाती है, उसको तो कोई रोक भी नहीं पाएगा। तो ये इसलिए जोड़ा गया है बाल विवाह से, क्योंकि यहाँ पर एक तरीके से लीगली माना जाएगा शादी को अगर मुस्लिम पर्सनल लॉ वहां पर काम कर रहा है तो। क्लियर हुआ है आपके सामने। अब आते हैं आगे। एक वकील, अब यहाँ पर ये जो आप देखेंगे ना, ये जो, ये इसके क्रिटिसिज्म में बोले गए हैं कि आपने जो एक्ट हटाया है वो कहीं ना कहीं आपने गलत किया है। इसके पीछे एक वकील है, साथ ही साथ वो प्रेसिडेंट है असम मिलत फाउंडेशन के, उनका नाम है जुनेद खालिद। उन्होंने कहा, अरे मान लीजिए आपने कहा कि 15 साल की एज जो है Muslim में लड़की की शादी की मान ली जाती है, 15 साल की एज में वहाँ पर प्रोबेटरी का पीरियड जो है वो, वो लड़की जो प्राप्त कर लेती है, यौवन, यौन व्यवस्था जो है वहाँ पर पहुँच जाती है लड़की, इसमें शादी हो जाती है। तो आप एक काम करिए ना, इस 15 साल को बदल कर आप कानूनी जो एज है वो रख दीजिए। आप पूरे ही कानून को क्यों बदल रहे हो, आप पूरे ही एक्ट को क्यों बदल रहे हो? जो भाई यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, जो उल्लंघन वाला हिस्सा है उसमें संशोधन कर दीजिए ना। भाई आप क्या कर रहे हो, वो पूरे ही आप उस एक्ट को बदलने की कोशिश करिए, आप पूरे ही एक्ट को आपने बदल दिया है, जिसका कारण क्या होगा कि अभी तक जितनी रजिस्ट्रेशन से शादी हो रही थी अब अनरजिस्ट्रेशन होनी स्टार्ट हो जाएंगी। अनरजिस्ट्रेशन क्यों हो जाएंगी? यहाँ पर एक बात बोली गई, Congress पार्टी के जो सदस्य हैं अमन मधु, उन्होंने इसी तरह की चिंताओं को व्यक्त करते हुए कहा कि अधिनियम जो ये अभी आपने जो निरस्त करने की बात बोली है वो एक तरीके से बहुत ज़्यादा सिंपल वे है रजिस्ट्रेशन करवाने का, Muslim के अंदर शादी का या फिर जो डाइवोर्स होते हैं उनको रजिस्टर करवाने का, क्योंकि राज्य के अंदर यानी स्टेट के अंदर 94 काजी फैले हुए थे जो रजिस्टर थे, मतलब जो कानूनी थे एक तरीके से। अब यदि मुस्लिम विवाह अधिनियम के तहत सरल प्रक्रिया को किसमें बदल दिया जाएगा, रिप्लेस किससे कर दिया जाएगा, विशेष अधिनियम के तहत, विशेष विवाह अधिनियम यानी Special Marriage Act 1954 के तहत उसको रिप्लेस कर दिया जाएगा। अब इसमें क्या हो जाता है, इसमें एक महीना पहले तो अगर किसी को शादी करनी है तो नोटिस देना पड़ेगा, साथ ही साथ अधिक मजबूत दस्तावेजीकरण यहाँ पर शामिल है, जो गरीबों के लिए काफ़ी ज़्यादा एक जटिल प्रक्रिया है। अब गरीब जो है वो कहीं ना कहीं जो अशिक्षित जो लोग हैं एक तरीके से इस प्रक्रिया में घुसने से डरेंगे। अब डरेंगे तो वो क्या करेंगे, ऑब्वियसली वो शादी तो ऐसा नहीं है कि शादी नहीं करेंगे, शादी तो वो तब भी करेंगे, लेकिन वहाँ पर रजिस्टर्ड शादी नहीं होकर अनरजिस्टर्ड शादी होने की संभावनाएं ज़्यादा हो जाएंगी। ये इनका कहना था। उन्होंने आगे कहा कि अधिकृत जो अभी तक जो, जो काजी थे वो रजिस्टर थे, अब यहाँ पर उनकी संख्या जो है अनरजिस्टर्ड काजियों की संख्या ज़्यादा होने वाली है। ये चिंताएं जो है यहाँ पर व्यक्त की गई। खैर, सरकार ऑब्वियसली इनका भी कोई हल निकालेगी। ऐसा नहीं है कि सरकार ने ये बातें नहीं सोची होंगी कि इन्होंने ही सोच ली, इनके पास ही मतलब ज़्यादा ही दिमाग आ गया, सरकार के पास इतना दिमाग नहीं है। ऑब्वियसली सरकार चीज़ें सारी सोच कर चलती हैं। उनके पास ये होता है कि अगर हमने ये चीज़ की, इसके विरोध में क्या हो सकता है, तो उसको कैसे काउंटर किया जाएगा, ये सरकार वहाँ पे सोचती ही है। तो आने वाला टाइम बताएगा सरकार ने इसके ऊपर क्या फैसला लिया, कैसे इन चीज़ों को आगे ये हैंडल करने वाले हैं। तो ये था आज का टॉपिक भाई कि असम के अंदर Muslim Marriage Act जो है उसको क्यों निरस्त किया जा रहा है, उसको बाल विवाह से क्यों कनेक्ट किया गया है, यूसीसी लाने की तरफ एक और कदम यहाँ पर असम ने बढ़ा लिया है, पहला राज्य हमारे सामने उत्तराखंड बन के निकल कर आ गए। ये तमाम बातें आज को आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों को अच्छे से कवर करा दी होंगी, ऐसा मुझे लगता है। अगर मुझे बताना है कि आपको समझ में आ गया तो मुझे ये कैसे बताएंगे, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, कमेंट सेक्शन में कमेंट लिख के, आपके कोई भी डाउट है वो आप वहाँ पर बेझिझक लिख दीजिए, आपको आपका रिप्लाई वहाँ पर अवश्य मिलेगा। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.